हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं Usha Saini और आज मैं आपको ये फ़र्क दिखाती हूँ गुड़हल के जो फूल पेड़ों पर खिलते हैं, छोटे और बड़े साइज़ का, कब छोटे साइज़ के फूल खिलते हैं। ये देखिए, ये मेरा काफ़ी पुराना पेड़ है गुड़हल का और इस पर थोड़ा सा अब छोटा फूल आना शुरू हो गया। और ये देखिए, ये भी पुराना ही है, लेकिन इसमें मैंने कुछ समय पहले अभी खाद डाली थी। इस पे भी इसी तरह से फूल छोटे होने शुरू हो गए थे। और अब देखिए, इस पे काफ़ी बड़े साइज़ का फूल आपको दिखेंगे। ये देखिए, सारे ही फूल कितने बड़े साइज़ के हैं इसमें। और जो मेरे छोटे साइज़ के फूल बनने शुरू हो गए हैं वो मैं पेड़ आपको दिखाती हूँ। और अब हमें इनमें खाद डालने की ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए, ये थोड़े से छोटे साइज़ के हैं और दो तीन पेड़ और हैं मेरे जो बड़े साइज़ के हैं और उन पर छोटे फूल हो गए। ये देखिए, एक ये फूल है, देखिए ये काफ़ी छोटा बनना शुरू हो गया। इसके सारे ही फूल आपको छोटे नज़र आएंगे क्योंकि अब इनमें खाद की हमें ज़रूरत पड़ेगी और अब हमें इसमें खाद डालना है। और ये देखिए, ये बड़े साइज़ के हैं, इनमें खाद की मात्रा पूरी है। और ये इस तरीके से दोस्तों अनुभव हो जाता है garden में जब हम काम करते हैं कि कब हमें किस पेड़ में खाद डालना है और कब नहीं डालना है। कब ये देखिए, काफ़ी पुराना पेड़ है ये, और इसमें मैं गोबर की खाद अच्छे से भरी थी जब मार्च में फूल खिलने शुरू हुए थे, और मार्च से अब तक इन पे काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। और एक दो पेड़ ऐसे हैं जो बड़े हैं, पुराने हैं, उनकी जड़ें बहुत ही ज़्यादा पक्की हैं और वो खाद अच्छे से खींच लेती हैं गमले में से। और अब मैं इनमें देखिए खाद मिलाऊंगी। ये तो कुछ सूखी पत्ती हैं, मैं इनको मिट्टी में मिलाऊंगी। और मैं खाद बनाने का तरीका भी मेरा क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगी। अब इसमें मैं थोड़ी सी गोबर की खाद मिलाऊंगी अच्छे से मिट्टी में, और ऊपर ऊपर की मिट्टी हटा के और थोड़ी सी मिट्टी भी चेंज करूंगी। और फिर एक महीने के अंदर अंदर आप देखेंगे, मैं आपको दिखाऊंगी कितनी मतलब इसमें बड़े साइज़ का फूल बनना शुरू हो जाएगा। और ये जब हम garden में काम करते हैं दोस्तों, हमें थोड़ा सा इस तरह का अनुभव होने लग जाता है कि कब हमें किस तरह से अपने फूल वाले प्लांट की केयर करनी चाहिए और कब। ये देखिए, अब इसमें काफ़ी फूल खिल रहे हैं, इसकी मैंने आपको वीडियो भी दे रखी है। और कलियां देखिए आप इस पर कितनी बनी हुई है, आप देख सकते हैं। और मैं इसी तरह से अपने पेड़ पौधों का ध्यान करती रहती हूँ, कब किस पेड़ पौधे में क्या ज़रूरत होती है। और ये देखिए, ये मेरे garden के कुछ सूखे पत्ते हैं जो मैं रोज़ ही झाड़ू लगा के इकट्ठे कर देती हूँ और दिन में मैं इनको ऐसे ही छोड़ देती हूँ धूप में। अब ये काफ़ी सूख जाएंगे, फिर इनको मैं एक पुरानी बाल्टी वगैरह होगी कोई, उसमें डाल के ऊपर से मिट्टी डाल दूँगी और ये खाद भी तैयार हो जाती है, ये खाद मिला देती हूँ। और जो नए पेड़ हैं उन पे तो आप देखिए काफ़ी फ्लावरिंग हो रही है, ये आप देख सकते हैं। और जो पुराने पेड़ हैं वो पुराने मैं दिखाऊंगी आपको सारे ही पेड़ एक एक करके। ये देखिए आप इसमें, अब इसमें भी काफ़ी छोटा फूल हो गया। और यही अंतर होता है दोस्तों जब हमें खाद की ज़रूरत पड़ती है अपने पेड़ पौधों में। और अब मैं इसमें खाद डालूंगी, आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये मेरी जो सूखी पत्तियाँ थी जो मैं इकट्ठी कर लेती हूँ, ये उनकी खाद बनकर तैयार हो गई और काफ़ी अच्छी खाद बन गई है दोस्तों। ये देखिए, अभी मैंने इसको एक दिन धूप में डाल दिया और धूप में डालने के बाद अब मैं थोड़ी-थोड़ी अपने सभी फूल वाले जो प्लांट है उनमें मिला दूँगी। और ये जो मेरी पत्तियाँ इकट्ठी हो गई हैं ये मैं ऐसे इसमें डाल दी और अब मैं इसमें थोड़ी सी ऊपर मिट्टी डालूँगी और इसको रख दूँगी। ये दो तीन महीने में ये भी तैयार हो जाएगी। और ऐसे मैं इसको डस्टबिन को ढक के रख देती हूँ। और इसी तरह मेरे garden में मुझे काफ़ी खाद मिल जाती है मेरे पेड़ पौधों से ही। और अब जो मैं गुड़हल में डालूँगी, जो जिसके फूल छोटे हो गए हैं, ये देखिए अब मैंने इसकी काफ़ी जड़ें निकाल दी हैं। ये देखिए, ये जो आप देख रहे हैं काफ़ी जड़ें मैं निकाल दी। ये देखिए, इसी तरह आप कितना भी पुराना आपका पेड़ हो तो आप इसको ऊपर से तीन तीन चार चार मिट्टी उस इंच निकाल देंगे तो ये देखिए जड़ें काफ़ी इसकी टूट जाती हैं। तो हमें फिर गमले में बदलने की ज़रूरत नहीं पड़ती, निकाल के उसको जड़ें नहीं निकालनी पड़ती, गमले में ही हम रख कर उसको ऊपर ऊपर से जड़ें निकाल देते हैं और काफ़ी सालों तक हमारा जो पेड़ है वो ऐसे फूल देता रहेगा। ये देखिए कितनी जड़ें मैंने इसकी निकाल दी और चार इंच नीचा नीचे से मैंने इसको खाली कर लिया। और अब मैं ये अपने जो पत्तों की खाद है, गोबर की खाद थोड़ी सी मिलाने के बाद इसमें मिला दूंगी और उससे ये बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करनी शुरू कर देगा। पंद्रह दिन में ही इसका असर दिखना शुरू हो जाता है दोस्तों। और गुड़हल के पेड़ पर इस तरह से फ्लावरिंग होती है, आप हैरान हो जाओगे इस तरह की खाद डालने से। ये देखिए आजकल तो खूब ही मेरे जो गुड़हल के पेड़ हैं काफ़ी फ्लावरिंग कर रहे हैं। इनमें जैसे जैसे जिस पेड़ में मुझे ज़रूरत होती है उसी तरीके से मैं उनमें खाद मिलाती रहती हूँ। ये देखिए काफ़ी बड़े साइज़ के फूल होते हैं और खाद का, ये पत्तों की खाद का इतना आप असर देखोगे अपने garden में, आप एक बार करके देखिए दोस्तों, बहुत ही इसका फ़ायदा मिलेगा आपको। और कैसा लगा आज का मेरा आपको वीडियो, मेरा चैनल लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना।